आज के इस अत्ति महेत्वपून कारेक्टम में मेरे साथ मंच पर उपस्थित गुजरात राज्य के लोकप्रियम मुख्यमंत्री स्रिमान भुपेंद्रबाई पतेल गुजरात विदान सभा के अध्यक्स और बनाश्ट देरी के चैर्मेन स्रिमान संकर भाई चौधरी मोदी जी की मंत्री परिशद में मेरे साथ ही स्रिमान मुलिदर महोल जी गुजरात के सहकारिता मंत्री स्रि जग्दिश भाई पंचाल राष्टिय सहकारी संक्य अध्यक्स जिनके तत्वा धान में एक आरेक्रम हो रहा है ऐसे स्रि दिलिब भाई संगानी नाफेड के अध्यक्स स्रि जेठा भाई बरवाड सहकारिता सचीव स्रिमान आसिस भुटानी क्रिपको के अध्यक्स स्री चंद्रपाल सिंग जी कॉंडारू रविंदर राव अध्यक्स नेपकॉप स्री अजय भाई पतेल गुजरात राज्य सहकारी बैंक के अध्यक्स स्री जोतिंद्र भाई महता अरबन कॉपरेटिव फेडरेशन के अध्यक्स स्री घर्णसाम भाई अमिन राज्य सहकारी संग के अध्यक्स स्री अवस्थी एमडी इपको मिनेश भाई सा अध्यक्स एंडीडीबी स्यामल भाई पतेल अध्यक्स अमूल और आज के कारेक्रम में देश भर से आये हुए और विशेशकर मेरे गुजराच से आये हुए प्यारे सभी सहकारी भाई बेनों का मैं स्वागत करता हूँ मित्रों आज कई प्रकार से इमहत्वपूंट दीन है सबसे पहले 102 दोवा सहकारी अंतराष्टिय सहकारी दीन है 102 साल से एक प्रकार से आज के दिन को घिन ले तो देश भर के लोग इस दिन को सहकारी ता के दिन के रुप में मनाते हैं दुनिया बे भी अंतराष्टिय सहकारी दिन की इसकी मन्यता है और आज मैं देश और दुनिया के गुजरात के सहकारी ता क्षेत्र में काम करने वाले सभी सहकारी कारे करताओं को रदय पुर्वक सहकारी ता दिन की बहुत-बहुत सुबकामनाई देता है आज मेरे जैसे कई कारे करताओं के लिए बहुत बड़ा दिन है आज डॉक्टर सामा प्रसाद मुकर जी का जन्म हुआ था स्यामा प्रशाद जी आज देश में बंगाल है तो इसका एक मात्र कारण स्यामा प्रशाद मुकर जी है आज देश में कस्मीर है तो इसका एक मात्रकारण स्यामाप्रसाद मुकर जी ने ही एक देश में दो विधान, दो प्रधान, दो निसान नहीं चलेंगे ए अंदोलन का नित्र तो किया और लड़ाई लड़ते लड़ते अपना बलिदान दिया और आज देखे सालों पहले इस महापूरुष ने जिसको देश और दुनिया के सामने रखा था नरेंद्र भाई के नेत्रुतों में कस्मीर से दो विधान, दो प्रधान और दो निसान समर्प्त हो गए है और तिरंगा बड़े सान से कस्मीर में लहरा रहा है मैं आज स्यामा प्रसाद जी को बड़े मन पूर्वक और विनम्रता से स्रध्धान जली देना चाहता हूँ आज बाबु जग जिवन राम की भी पुन्यती थी है बाबु जी ने इस देश के दलितों के लिए पद दलितों के लिए धेर सारे इनके विकास के अभ्यान चलाएं और बाबु जी ने एक नीव रखी सामाजिक समरस्ता की और धर्म परिवर्तन के विरोध की और इसी नीव के चलते आज देश इस रास्ते पे आगे बढ़ रहा है और हम सब के लिए एक और दुष्टी से भी महतवपूर्दीन है क्योंकि आज के ही दिन मोदी जी ने स्वतंत्र सहकारिता मंत्राले की स्थापना के थे कई सालों से सहकारिता क्षेत्र की मांग थी कि एक स्वतंत्रता सहकारिता मंत्राले बनाया जाए परन्तु कॉंग्रेस के आकाओं को इसकी जरूरियत महसूस नहीं होती थी मोदी जी गुजरात की धर्ती से आते हैं जहांसे सरदार पटेल, त्रिबोन दास पटेल और महत्मा गांधी ने सहकारिता की नीव डालने का काम किया था और उसी क्षेत्र से जब मोदी जी प्रदान मंत्री बन कर गए इसी डाज्य से गए इन्होंने सहकारिता की आज की जरूरियात को समझ कर स्वतंत्र सहकारिता मंत्रा लए भारत सरकार में स्थापना करने का काम हमारे नेता देश के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने के मैं आप सभी को अपिल करना चाहता हूँ कि बड़े जोर से कर्टल धोनी से मोदी जी का हम सब ने धन्यवाद करना चाहिए भाहियो बैनो आज नैनो यूरिया के लिए गुजरात के मुख्यमंत्री भुपेंद्र भाई ने बहुत महत्वपूर्ण नीने लिया है नैनो यूरिया और नैनो डियेपी पर 50% की सबसीड़ी दी इस मौके पर मैं गुजरात सरकार का तो धन्यवाद करता ही हूँ साथ में सभी किसानों को भी अपील करना चाहता हूँ कि आप एक बार नैनो यूरिया का छिंकाव करते हैं बाद में थेली से घन यूरिया डालने की जरूरत नहीं है इससे आपका क्रॉप भी बिगडेगा भुमी भी बिगडेगी ये तरल नैनो यूरिया और तरल नैनो डियेपी जो है प्रवाही यूरिया और प्रवाही डियेपी है ये परियाप्त है आपके क्रॉप के लिए ये परियाप्त है ज्यादा उत्पादन के लिए ये दोनों का छिंकाव करने से निश्चीत रुप से आपका क्रॉप और भूमी ही बिगड़ेगी, खाने वालों का स्वास्त भी बिगड़ेगा। स्वास्त की हम सब चींता करें। मैं अपिल करना चाहता हूँ, अब दो ब्रांड हमारे पास, एक भारत और्गेनिक जो NCOL का है और दूसरा अमूल, ये दोनों विश्वस ये ब्रांड है, मैं देश बर के लोगों को अपिल करना चाहता हूँ, आप विश्वास करकर ये दोनों ब्रांड खरीदें, ये सत्त प विश्वकी सबसे आधुनिक तकनीक से आपको मिलने वाला और्गेनिक फूड, और्गेनिक है या नहीं है, इसकी जाच करती के ही इस पर भारत ब्रांड और अमूर ब्रांड का थपपा लगता है, विश्वास के साथ इसको खरीदिये और अपने परिवार का, अपने बच् आप स्वास्त का ध्यान दखिए, अमूल ने भी आध दिल्ली में और्गेनिक प्रोड़क की स्वाप का उद्धाटन किया है, भाई और बैनों, हमारे देश में सहकारिता कोई ये नया विचार नहीं, सवासो साल पूरा ने इस विचार को हमारे पूर्खों ने अपनाया था, सरदार पटेल और महात्मा गांधी जैसे, गाडगिल जी जैसे, वैकुन भाई महता जैसे, त्रिबोन दास पटेल जैसे, कई मनिश्यों ने इसकी सुरुआत की, परंतु एक समय आया, जब ये सहकारिता की रिलेवंसी को, आज भी सहकारिता कितना महत्वपून है, इसको पहचानते हुए नए सरकारिता मंत्राले की स्थापना की हैं, आज हम एक मकाम पर खड़े हैं, सवासो साल पूराना सहकारिता अंदोलन अद देश के कई क्षेत्रों में महत्वपून योगदान देशली पर खड़े हैं, कुछी रून के वित्रण में 20, гр थीलाइजर के वित्रण में 35, उत्पादन में 21, पर चीनी में 31,30 उत्पादन, गेऊं की खरीदी में 13 पर थीले, और धान की खरीदी में 20. एक महतुपूर्ण योगदान ग्रामीन अर्थविवस्ता और एग्रिकल्चर अर्थविवस्ता में कॉपरेटी सेक्टर दे रहा है ना फेड इपको, अमूल, क्रिपको, कई सारी हमारी सहकारी संस्ताइं विश्वबर में प्रसीद हुई हैं मगर इससे संतोस नहीं लेना है कि अगले 125 साल तक सहकारीता हर घर और हर घाओं में पहुचे ये हमने करना है सरकार ने अपना काम कर लिया है और कई सारी नई योदनाएं सरकार लेकर आई है आज मैं दो चीजों का जरूर जिक्र करना चाहता हूँ सहकारीती माध्यम से भारत सरकार ने इठेनोल को और मक्के का उत्पादन करने वाले किसानों की समरुदी बढ़े इसके लिए धेर सारे कदम उठाएं मक्के के किसानों का बड़ा कंप्लेन था कि मक्के के उचित दाम नहीं मिलते हैं अब हमने व्यवस्ता कर दी है कि मक्के की खरीद हमारे दोनों कोपरेटिव के माध्यम से ओनलाइन कर दी जाएगी आपको जितना मक्का उत्पाद करना है इतना करिये वो MSP पर खरीदा जाएगा और इससे इथेनोल बनाया जाएगा किसान की तो समरुद्धी बढ़ेगी परंतु साथ में पेट्रोल की आयात कम करकर हम देश के खजाने को भी विदेशी मुद्राओं से समरुद्ध करने का एक पुन्य कारिय करेंगे इसी तरह से दलहन में भी चार दलहन आप जितनी भी करनी है इतनी करिये ना फेड और हमारा कंजूमर कॉपरेटिव है ये दोनों के माध्यम से आपका दलहन सत प्रतिसत MSP पर खरेद्या का हमने काम किया है और मैं मानता हूँ इसका जितना हो सके उतना प्रचार हमने करना चाहिए बाई और बेहनों आज एक थोड़ा हलका सा जिक्र कोपरेशन एमोंग्स कोपरेटिव सहकारिता सहकारी संस्थाओं के बीच में इसका जिक्र किया है मैं आज आपके माध्यम से देश भर के सहकारीता क्षेत्र के कारेकरता को अपील करना चाहता हूँ सहकारीता क्षेत्र का पूरा अर्थिक व्यहवार सहकारीता क्षेत्र में हो ये अगर हम कर लेते हैं तो हमें सहरकारिता क्षेत्र से बाहर एक भी पैसा लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी यह मैं आपको विश्वास के साथ गुजरात में बनासकांटा और पंचमाल में इसके पाइलोट प्रोजेक्ट करें मैं आपको बताना चाहता हूँ सिर्फ ये दो जिलों के अंदर साथ सो पचासी करोड रूपे की डिपोजिट हम बढ़ाने में सफल हुए सिर्फ दो जिले के अंदर अगर देश के सभी जिलों में हो जाए तो हमारे पास परियाप्त धन होगा जिससे सहकारिता का बाग फल भूल कर बहुत बड़ा हो जाएगा और जिरो प्रतिसत इंट्रेस्ट पर 23,000 से ज्यादा के सी सी काडों का वित्रन हुआ है 3.8 लाक रूपे डेबिट काड जो बहुत कम रूण में हमारे किसान बाई और दुद उत्पादन करने वाली माताओं को रूण देता है वो रूपे डेबिट काड उनको दिये गए है और एक प्रकार से दोनों जिलों में उर्जा का संचार हो रहा है एक आरे करेम के बाद मैं बनास कांटा और पंचमाल जा रहा हूं परन्तु मेरा नाबाड और सभी देशबर की राज्य सहकारी बैंकों से अग्रह है कि डिस्ट्रिक कॉपरेटी बैंक को साथ में रखकर जिला दूदुत्पा दक्सं को साथ में रखकर हर डेरी हर पैक्स हर सहकारी संस्ता जिले की अपना एकाउंट डिस्ट्रिक कॉपरेटी बैंक या स्ट्रेट कॉपरेटी बैंक में खुलवाएं अपना सारा जमारासी, सारा डिपोजीट कॉपरेटी संस्ताओं में करें, इससे सहकारी तक शेत्र मजबूत भी होगा, उन्जी भी बढ़ेगी और हमारी उर्जा और आत्मविश्वास दोनों बढ़ेंगे, मुझे आसा है कि कॉपरेशन एमोंग्स कॉपरेटी का जो कंसेप इसको पुरा देश स्विकार करेगा और हमारी ताकत बढ़ेगी, सहकार से समरुद्धी, यह हमारे देश के प्रदान मंत्री, मोधी जी ने नारा दिया है, ऐसे ही नहीं दिया है, मैं आप सभी को यह नारे के पीछे का चिंतन बताना चाहता हूँ, इस देश में 30 करोड घर मोधी जी ने 10 साल के अंदर इनकी दैनन दिन जरूरियातों से मुक्त कर दिया, इसको घर दे दिया, घर में बीडली दे दिया, सवचाले दे दिया, पिने का पानी दे दिया, 5 किलो खाने का अनाज, मुक्त दे दिया, और घैस का सिलिंडर भी दे दिया, यह 30 करोड लोग ऐ तकम डस स्साल के अंदर मोधी जी ने पुरा कर दिया है अब उनके पास लक्स नहीं है मगर उनके पास लक्स है वो आगे बढ़ना चाहता है वो अपने बच्चों के लिए स्कुटी लाना चाहता है घर में एक अच्छा पंखा लगाना चाहता है मा बिमार है तो कुलर लगाना चाहता है वो पुरुसारत करना चाहता है मेहनत करना चाहता है मगर पुंजी नहीं है अगर पुंजी नहीं है और देश के विकास के लिए योगदान देना है पुंजी नहीं है और अपना विकास करना है तो इसका एक मात्र रास्ता एक मात्र मं सहकारिता है इसके लावे नहीं हो सेगा अमूल इसका उदारण सो रुपय से ज्यादा पुंजी किसी बेहन नहीं लगाई है 35 लाख बहने आज सिर्फ सो रुपय की पुंजी निवेश करकर साथ हज़ार करोड रुपय का व्यापार कर रही है ये इसका सबसे बड़ा उदारण सो रुपय की सिर्फ पुंजी से नरेंद्र मोदी जी ने सहकार से समरुद्धी जो मंत्र दिया है ये मंत्र के पिछे आजादी के 75 साल के बाद भी जो 30 करोड लोग पिछणे हुए हैं आर्थीक रुप से पिछणे हुए हैं इनके जीवन में आत्मविश्वास खुसी और स समरुद्धी देना है वो परिश्रम करे अपने पैर पर खड़े हो और उनकी आने वाली पिडिया भारत की अच्छी नागरिक बनकर भारत के विकास में योगदान दे पाए इसलिए कोपरेटिव को समरुद्ध करना है भारत सरकार के सहकारिता मंत्राले ने देर सारे कदम उठाए सबसे पहले हमने एक डेटा बेस तयार किया है कौन से राज्य में कितनी कोपरेटिव है कौन से जिले में कितनी कौन सी तैसिल में कितनी है और कौन से गाउं कोपरेटिव एक्टिविटी के बगैर के है आज मेरे टेबल पर बैठ कर दिली में मैं एक गाउं इसमें डेरी है या नहीं है पैक्स है या नहीं है ये उपलब्ध ये सारा डेटा डिस्ट्रीक कॉपरेटिव रजिस्टारों के पास भी उपलब्ध है और हमने अभियान चला है दो लाग पैक्स और डेरी बनाने का मैं आज देश भर के जिला रजिस्टार जिला कोपरेटिव बैंकों के अध्यक्स और दूद संगों के अध्यक्स को अपील करना चाहता हूँ आप डेटा बेज का उपयोग करिए और जहां खाली जगे है वहां नई सहकारी संस्था स्थापने की सुरुवात करिए तब जाकर हमारा काम आगे बढ़ेगा देश का कोई राज ऐसा नहो कोई जिला ऐसा नहो जहां वायबल डिस्टिक कोपरेटिव बैंक और वायबल जिला दूदुत्पा दक्संग नहों ये करेंगे तब ही हम आगे बढ़ा पाएंगी इसके बेज को विस्तरूत कर पाएंगे और समरुद्धी हर गरीब के गर पर हर ग्रामेन के गर में पहुँचाने का हम काम खर पाएंगे इसलिए हमने सहकारीता से यूप पंचायत की कलपना करी इस देश में आज भी दो लाग पंचायत ऐसी हैं जहां एक भी कोपरेटिव संस्तान नहीं है हमने लक्स रखा है अगले पांच साल में ये दो लाग पंचायतों में मल्टी परपस पैक्स बनाने का काम हम सब साथ में मिलकर करने हैं यहां डिस्ट्रिक कॉपरेटिव बैंक के चैर्मेन को भी मिल देखता हूँ भया इलेक्षन का वीचार मत करना कि नए गाओं में पैक्स बनेंगे तो आपको चुनेंगे या नहीं चुनेंगे आपके भाग्या में नहीं है तो इतने पैक्स भी आपको हरा सकते हैं हमने कॉपरेटिव मुव्मेंट की सूथनी चाहिए अगर आप कॉपरेटिव मुव्मेंट को मजभूत करोगे पिए के बढ़ाने का काम करें, भाही और बैनों इसके साथ साथ पैक्स क्यों, वीक पैक्स बन जाते हैं? इसका भी हमने संसोधन किया, क्योंकि रून देने में, क्ोई ज्यादा मुनाफ़ा बचा नहीं है, होना भी ने चाहिए। किसानों को सस्ते दर से रून मिलना ही चाहिए तो हमने पैक्स के मॉडल बाइलोज बनाई और मुझे अनंद है कि पैक्स स्टेट सब्जेक्ट होने के बावजूद कस्मीर से कन्या कुमारी और आसाम से लेकर ध्वारका तक हर राज्य ने मॉडल बाइलोज एक्सेट किये हैं और सबके बाइलोज में हमने पैक्स को मल्टी पर्पस बनाई है अब पैक्स डेरी का भी काम कर सकते हैं पैक्स बंडारन का भी काम कर सकते हैं पैक्स सस्ते अनाज की दुकान भी लगा सकते हैं, Pax fertilizer भी बेज सकते हैं, Pax petrol pump भी लगा सकते हैं, Pax railway की booking भी कर सकते हैं, Pax aeroplane की booking भी कर सकते हैं, Pax CSC भी बन सकते हैं, और आज मुझे आनन्द है, मैं जब आपके सामने बोल रहा हूं, आज सुबह में data लेकर आया हूं, 65,000 में से 48,000 Pax ने कोई न कोई नए आयाम को अपने साथ जुड़ कर Pax को viable बनाने का काम हैं, और मेरा आप सभी से अगरा हैं, कि नए Pax जो register हो, वो model by law इसके पर, dairy इसके साथ जुड़ी हो, बंडारन इसके साथ जुड़ा हो, खाद का व्यापर इसके साथ जुड़ा हो, सस्ती दवाईयों की दुकान इसके साथ जुड़ी हो, और घुजरात राज जैसा राज्यतो इसमें model बन सकता है, देजबर का मार्ग दर्सन करना हैं, भाई और बेनों इसके साथ हमने तीन मल्टि स्टेट कोपरेटिव बनाएं, और गेनिक सोसाइटी, एक्सपोर्ट सोसाइटी और बीज सोसाइटी, इसके माध्यम से किसानों की समरुद्धी बढ़ाने का मार्ग प्रसस्त किया है, मेरा आप सभी से आग रहें, एक तीनों सोसाइटी की साइट पर जाकर आपने आपके अपने पैक्स को इसके साथ रजिस्टर करिए, सहकारी बैंकों के लिए, नागरिक सहकारी बैंकों के लिए, एक अम्रेला संगठन बनाने का सुरुवात हुआ है, और इससे सहकारी बैं नए बाई लॉज एक लाग से अधिक प्रेक्शों एक्सेप्ट कर लिये हैं और NCDC को 2000 करोर डुपे का बॉंड जारी करने से NCDC ज्यादे सहकारी संस्थाओं का भला कर पाएगी इसका मुझे विश्वास है अर्बन कॉपरेटिव बैंक को नई साखाये खोलने का लक्स मिला है पी एसल के लक्सों की आगरह जो था है इसमें भी दो साल बढ़ाने का नीने किया है सहकारी बैंकों को व्यक्तिगत आवास रून की सिमा दो गुनी कर दी गई है और आईकर का लाब और नकद उठाने का सिमा दोनों में बढ़ोतरी की है मैट में 18 परशट से कंपनियों की तरह 15 परशिट लाए हैं और चिनी सहकारी मिलो के सालों से पेंडिंग चीज जी थी वो 15,000 करोड का उनका इंकम टेक्स के क्लैम को कानून बना कर निरस्त करने का काम हमारे नेता नरेंद्र मोधी जी ने भाई और बैनों मैं आज इस माध्यम से देश भर के सहकारीत अक्षेत्र के कारेकरताओं को सुपकामनाओं के साथ साथ आहवान भी करना चाहता हूं कि आए हम सब साथ में मिले और सहकारीता को हमारे देश का अर्थतंत्र का एक मजबूत स्तंब बनाएं नकेवल स्तंब बनाएं तीस करोड गरीब लोगों के जीवन में करोडों ग्रामीन लोगों के जीवन में सुवीदा समरुद्धी और आत्मविश्वास को जगाने का काम करें उनके जीवन को सुचारू रुप से आगे बढ़ेने का हम प्लेट्टों दे एक टीम की तरह काम करते हुए इस आंदोलन को हम आगे बढ़ाए यही मेरी अप्यतना है मैं आपको विश्वास देना चाहता हूँ भाई और बेनों दो जार उनतीस में जब सहकारिता दिन मनाया जाएगा एक भी पंचायत ऐसी नहीं होगी जहां पैक्स नहीं होगा जहां डेरी नहीं होगा और जिला कक्सा की संस्ताय लिए इसके लिए आप सबका साथ चाहिए आप सबका सहकार चाहिए मुझे भरोसा है मिलेगा हमने मोदी जी के स्वपन को सहकार करना है और घरीबों की सेवा के लिए आगे का सहकारिता का एक सतक हमें आगे ले जाना है आप सबका मैं रदय से ध बहुत मेरतोपुन है अज सामा प्रसाद मुकर जी का जन्मदिन है तीनों की मैं बहुत-बहुत सुपकामनाय देकर मेरी बात को समाप्त करता हूं